Ajay Devgn की मच अवेटेड मूवी और एक बॉलीवुड का ऐसा रीमेक जिसका लोग बड़ी बेसब्री के साथ इंतजार कर रहे थे, आखिरकार थिएटर्स में रिलीज हो ही गया, जिसमें अजय देवगन के अलावा देखने को मिल रहे हैं Akshaye खन्ना, Tabu, Shriya Saran जैसे कलाकार। मतलब अगर Akshaye खन्ना को छोड़ दे तो सेम वही स्टार कास्ट जो Drishyam के अंदर हमको देखने को मिली थी। तो मूवी कैसी रही आज की वीडियो में करेंगे इस बारे में बातें। Hello friends, welcome back to my YouTube channel Filmy Ali. मैं हूं आपका दोस्त one and only Naushad Ali. तो Drishyam जिन लोगों ने देखी है उनको पता ही है कि मूवी के अंदर विजय सलगांवकर जो अजय देवगन का कैरेक्टर होता है, उनकी बेटी के हाथों जाने अनजाने में एक लड़के का मर्डर हो जाता है। फिर अजय देवगन कैसे अपने फैमिली को बचाने के लिए झूठे सबूतों और गवाहों का जाल बनाते हैं पुलिस को गुमराह करने के लिए, और मूवी के एंड में वो अपने परिवार को सही सलामत बचा भी लेते हैं। अब उससे आगे की कहानी drishyam 2 में हमको देखने को मिलेगी। अब मूवी के अंदर जो चेंजेस हुआ है वो ये है कि शहर के अंदर एक नए आईजी आए हैं जो विजय सलगांवकर की तरह ही तेज दिमाग वाले और शातिर हैं, जो केस को पढ़ने से पहले उस शख्स को पढ़ते हैं जिसके खिलाफ उनको केस लड़ना है। मतलब इस बार टक्कर बराबरी की है, केस फिर से रीओपन हो गया है। तो अब देखना ही दिलचस्प होगा कि क्या इस बार विजय अपने परिवार को बचा पाएंगे या इस बार इस नए आईजी के फंदे में फंस जाएंगे। उसके लिए आपको ये मूवी देखनी होगी जो आपको नज़दीकी सिनेमाघरों में देखने को मिल जाएगी। पर मूवी के अंदर क्या है खास या क्या है बकवास, उसके लिए ये वीडियो देख लीजिए शुरू से लेकर एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो चलिए बात करते हैं मूवी की कहानी की। मूवी की कहानी काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी धमाकेदार है, फैंटेस्टिक है, फैबुलस है। मतलब इस तरह के वर्ड्स में जो भी बोले उसकी तारीफ में वो कम पड़ जाएंगे। अगर मैं कहूँ कि Drishyam मूवी एक मास्टरपीस थी तो हर कोई एग्री करेगा, पर अगर मैं कहूँ कि Drishyam 2 ग्रैंड मास्टरपीस है, इसमें भी कोई दो राय नहीं होगी, क्योंकि मूवी जिस हिसाब से बनाई गई है वो Drishyam से एक लेवल ऊपर ही निकल जाती है। बहुत कम चुनिंदा मूवीज ऐसी हैं जो बॉलीवुड रीमेक करता है और वो सुपरहिट हो जाती है। बहुत कम सीक्वल्स ऐसे होते हैं जो अपनी ओरिजिनल मूवी मतलब उस अपनी प्रीक्वल से काफ़ी बेहतर निकल जाते हैं, और जो Drishyam 2 है इन दोनों कैटेगरी में खुद को सफल साबित करती है। मूवी का स्क्रीन प्ले काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, इतना टाइट और इंगेजिंग है कि इंटरवल कब आ जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। मैं खुद शॉक्ड हो गया था जब इंटरवल आया था और बस मेरे मुंह से यही निकला था कि अरे इंटरवल आ भी गया इतनी जल्दी, टाइम कितना हुआ है। जैसे ही मैंने टाइम देखा तो मूवी एक घंटा क्रॉस कर चुकी थी। मतलब मैंने इस मूवी ओरिजिनल जो Drishyam 2 है वो देखी है और उसके बाद मुझको पता है कि कहाँ कहाँ क्या क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स आने हैं। उसके बाद इस मूवी ने मुझको इतना ज़्यादा इंगेज किया, तो सोचिए जिन लोगों ने ओरिजिनल मूवी नहीं देखी है उनके लिए इस मूवी के अंदर क्या क्या सरप्राइज पैकेज रखे होंगे आप सोच भी नहीं सकते। सेकंड आपकी बात करें तो वो भी काफ़ी टाइट और इंगेजिंग है, स्क्रीन प्ले वहाँ का भी काफ़ी टाइट है और उसके अंदर जो ट्विस्ट एंड टर्न्स भर भर के डाले गए हैं और claimax के जो थर्टी मिनट्स है वहां पर जो ट्विस्ट एंड टर्न्स फेंक फेंक कर आपके मुंह पर मारे जाएंगे ना, आप सोच भी नहीं सकते। मूवी मेकर सीधे सीधे बोल रहे हैं कि भाई पकड़ सकते हो तो पकड़ो, अंदाजा लगाओ, सोचो अगले ही पल क्या होगा, पर मजाल है आप एक चीज का भी अंदाजा लगा लो। मूवी पूरी तरह से आपको उलझा कर रखती है शुरू से लेकर एंड तक। एक्टिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर अजय देवगन सर का कोई भी सानी नहीं है। मतलब इस रोल में हिंदी डब वर्जन में अजय देवगन से बेहतर इस रोल को कोई कर ही नहीं सकता था। उनके एक्टिंग परफॉर्मेंस, उनके एक्सप्रेशंस, उनके डायलॉग डिलीवरी, हर एक चीज बेमिसाल है। पर यहाँ पर तारीफ करनी होगी Akshaye खन्ना की भी, जो Drishyam 2 के अंदर हमको देखने को मिले हैं और उन्होंने बराबरी की टक्कर दी अजय देवगन सर को।
एक्टिंग परफॉर्मेंस में भी और अपने शातिर दिमाग की वजह से भी। कई मोमेंट्स ऐसे आएंगे कि आपको लगेगा कि यार विजय गया, इस बार तो गया, इस बार पक्का पकड़ा गया। उनके अलावा बात करें तब्बू मैम की तो उनके पास रोल इस मूवी के अंदर थोड़ा कम है, मतलब वो स्क्रीन प्रेजेंस नहीं है जो फर्स्ट मूवी के अंदर था, पर इसके अंदर भी जितना रोल है उनकी एक्टिंग परफॉर्मेंस लाजवाब रही है। Shriya Saran की बात करें तो उन्होंने भी अपने रोल में अच्छी खासी परफॉर्मेंस दी है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो एक्टिंग परफॉर्मेंस के लिहाज से ये मूवी क्लास साबित रही है, हर किसी का परफॉर्मेंस लाजवाब रहा है। सिनेमाटोग्राफी बेमिसाल है, बैकग्राउंड स्कोर लाजवाब है और जो क्लाइमैक्स के लगभग 30 मिनट्स हैं वहाँ का बैकग्राउंड स्कोर गूज़बम्प्स क्रिएट कर देता है। मतलब एक के बाद एक ट्विस्ट एंड टर्न्स में जो जिस तरह का बैकग्राउंड स्कोर बनाया गया है ना, वो वाकई में कमाल का रहा है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ इस मूवी की तो इसके अंदर परफेक्ट सस्पेंस है, परफेक्ट थ्रिल है, परफेक्ट ट्विस्ट एंड टर्न्स डाले गए हैं जो आपके दिमाग को पूरी तरह से उलझा कर रख सकती है। तो खैर अब आप बताइए कि अगर आपने मूवी देखी है, मूवी आपको कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर शेयर करें। और अगर नहीं देखी है तो किसका इंतजार कर रहे हो यार, जाओ मूवी को देखो, एंजॉय करो और फिर अपनी राय जरूर बताएं कि मूवी आपको कैसी लगी। खैर बात करूं मैं रेटिंग की तो मैं दूंगा इस मूवी को 4 आउट ऑफ 5 की रेटिंग। खैर आज की वीडियो में इतना। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो उसको प्लीज लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर हिट कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचती रहे। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो वहां पर भी लाइक, शेयर और फॉलो जरूर करें ताकि जब भी फेसबुक पर कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो अभी चलता हूं, मिलूंगा फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखना।